हेलो फ्रेंज मेरे इस यूटिव चैनल में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे मश्रूम की सबजी मश्रूम मसाला जिसके लिए मैंने प्याज तीन प्याज मद्यमकार के तीन हरी मिरच लसन कटा हुआ अधरक प्री कटा हुआ लसन अधरक को आप अगर कटा हुआ नहीं पिसके भी डाल सकते हैं तो यह तीन प्याज तीन टोमाटर मैंने लिए हैं जिसकी हम प्यूरी मनाएंगे और यह मेरे पास मश्रूम है जो मैंने इसे काट लिया है आधा आधा करके तो अब हम शुरू करेंगे एक बड़ा चमाच मखन डालती हूं थोड़ा सा तेल डालों करेंगे तांके यह मखन नीचे ना लगे को तोड़ा चाबत जीरा हर ताले मेरत अब हमारा जीरा तोड़ा बुन लिया है अब मैं इसमें डालूंगी लश्म अब मैं इसमें डालूंगी प्यास तरी मिर्च अधरत अब इसको हम ढूनेंगे ब्राउन होने तक यह हमारा प्यास है जो बिल्कुल ब्राउन हो चुका है यह देखिए अब मैं इसमें डालूंगी इसमें एक चमच नमक आप स्वाद उनसार डालिए अगा चमच हल्दी थोड़ी सी लाल मिर्च क्योंकि मैंने हरी मिर्च पहले डाली हुई है और गरम सला एक चमच और इसे मैं रंग देने के लिए इससे इसका कलर बहुत अच्छा आएगा तो मैं यह देगी मिर्च डाल रही हू अब इसको फोड़ा सा भूनेंगे ताके मसालों का कर्चापन निकल जाए अब हम इसमें डालेंगे टोमाटर की प्यूरी यह मैंने तीन चार टोमाटरों के प्यूरी बनाई है अब इसमें डालेंगे अब इसको अच्छी तरह से भूनेंगे तमाटर टाल कर यह मारा जो मसाला है यह अच्छी तरह से भून गया है इसने घी चोड़ दिया है और अब हम इसमें डालेंगे मश्रूम मश्रूम में से भी पानी निकलेगा तो इसमें हम थोड़ा सा ही पानी मलाएंगे इसमें थोड़ा सा सो एमेल पानी मलाएंगे अब इसको हम पकने देते हैं ढ़के अब हम इसको ढखके दस मिन्ट पकाएंगे फिर बाद में देखते हैं आठ से दस मिन्ट हो गए हैं अब हम इसको देखेंगे तो यह हमारा मश्रू मसाला बनके बिल्कुल तयार हो गया है अब हम इसमें यह जो कसूरी मेथी है अंडियस के लिए मैंने तो इसको थोड़ा क्राश करके इसमें डालेंगे जो यह मेथी है इसका टेस्ट इसमें आ जाए तो मैं इसको थोड़ा सा टाइं एक मिन्ट के लिए और ग्यास पर रखती हूं एक मिन्ट हो गया है यह हमारा मश्रू मसाला बनके तियार है बिल्कुल थाने के लिए अब मैं इसमें को सर्विंग बॉल में निका लेती हूं अब भी इसी तरह बनाई और खाई यह देखिए यह बहुत टेस्टी बना है इसको बनाने में टाइम भी नहीं लगा है तो फ्रेंड्स आप मेरे वीडियो को शेर कीजिए कमेंट कीजिए और लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू